देखिए, जैसे हमारा कथक का आज जो मूवमेंट्स हैं, you know पहले का आप कथक मूवमेंट्स देखेंगे पुराने गुरुओं के, वो दूसरी तरह के मूवमेंट्स थे, उसमें बहुत ज़बरदस्त फोर्स थी या लखनऊ घराने में बहुत नज़ाकत थी। लेकिन ये जो लाइंस हैं कथक की, जो एक मूवमेंट की एक ब्यूटी, you know ये महाराज जी ने, बिरजू महाराज जी ने आ, उनका स्टाइल है। और उन्होंने भी, मैंने सुना है और कहीं पढ़ा भी है कि रशियन बैले जो हैं, you know वो उनके जो लाइंस, उनके जो एंगल्स, उसको अडॉप्ट किए हैं। और अभी हम जयपुर हो या लखनऊ हो, डांस की मूवमेंट का जो सुंदरता है, हम उसी मतलब मूवमेंट स्टाइल को फॉलो करते हैं। तो इसलिए वो जयपुर घराना, लखनऊ घराना आज वो वाटर टाइट टाइट कंपार्टमेंट है नहीं और होना भी नहीं चाहिए। ये तो दोनों घराने से अच्छे अच्छे चीज़ें लेनी चाहिए। एंड सेकेंडली you know देखिए, dance is a matter of your body. आप सेम मूवमेंट आप दो लड़कियों से कराएं जिनके अलग अलग बॉडी स्ट्रक्चर हो, तो कुछ दोनों अपनी तरह से करेगी। You know it can't be exactly the same, कोई मशीन प्रोडक्शन तो नहीं है ना। तो इसीलिए एक घराना का एक स्टाइल का माध्यम में विद इन बाउंड्रीज रहते हुए भी एक पर्टिकुलर स्टाइल उखर के आते हैं। तो कथक तो आगे बढ़ेगी और घराना का जो अलग अलग स्पेशलिटीज़ हैं उसको थोड़ा सा मेंटेन रखना भी अच्छा है, क्योंकि खासियत रहते हैं, लेकिन आपस में इंटरमिंगलिंग पहले से भी हुआ है और अभी भी चल रहे हैं। कला तो कला ही है ना, और ये क्योंकि ये एक टेम्पल का साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि ये स्पिरिचुअलिटी के साथ जुड़े हुए हैं, उसमें तो स्पिरिचुअलिटी या भक्ति तो है ही, you know but इसमें कुछ टेक्निकल डिफरेंसेस हैं। जैसे जयपुर घराने की चक्कर लेने की स्टाइल कुछ और हैं, उसमें कुछ अलग अलग बंदिशें हैं जो कि लखनऊ घराने में नहीं है, लखनऊ घराने की कुछ अलग मूवमेंट्स हैं जो जयपुर घराने में नहीं है। तो ये टेक्निकल चीज़ें हैं, लेकिन जो उसका जो स्पिरिचुअलिटी है वो दोनों घराने में है। और मैं जयपुर घराने से संबंध रखती हूँ क्योंकि मेरे गुरु जो भी हैं जयपुर घराने से हैं। मैं सबसे पहले सीखना शुरू किया पंडित स्वर्गीय Pandit Durgalal जी से। उनसे मैं सीखी छः सात साल और उसके बाद उनकी देहांत हो गई। तो that was a major shock for me and then there was no other option for me but to go for to another guru. फिर उसके बाद मैं कुछ दिन उमा जी के पास गई, उमा शर्मा जी के पास, खासकर उनसे अभिनय सीखने के लिए, क्योंकि उनकी वो अभिनय में she is a maestro और वो जो कला है अभी बहुत ही कम लोग कर रहे हैं। तो अभिनय सीखने के लिए कुछ दिन उनके पास गई, लेकिन फिर टेक्निकल का पार्ट जो है और बाकी तो वो मुझे लगा कि वो थोड़ा निगलेक्टेड हो रहे हैं। फिर जयपुर घराने में ही Rajendra Gangani जी के पास गई, लेकिन अगर दुर्गालाल जी का देहांत ना होता और बहुत ही कम उम्र में, तो मैं उन्हीं से डेफिनेटली उन्हीं से कंटिन्यू करती।